तो ये रहा आपका आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने, जल्दी से कर दीजिए फटाफट। Good evening, good evening, good evening. Hmm, good evening, जल्दी से स्टार्ट कीजिए। तो क्या क्वेश्चन है आपका? For night travel, the length of a valley curve should be such that the headlight beam distance is the same as. Stopping sight distance हो जाएगा। कोई वैली कर्व है इस तरह से, तो एक व्हीकल इधर से आ रहा होगा और एक व्हीकल इधर से आ रहा होगा, तो इतनी दूर से हेडलाइट दिख जाएगी, स्टॉप, स्टॉप कर जाए। ठीक है sir, both exam are on time, देखते हैं अभी फाइनल आने दो। Next question, equation for the length of transition curve for plain and rolling terrain. क्या आंसर होगा इसका? सी होगा। ठीक है, तो 2.7 वी स्क्वायर अपॉन आर, यहाँ वेलोसिटी क्या होगी याद रखिएगा, यहाँ पर वेलोसिटी होगी किलोमीटर पर आवर में, और यही क्या होता था 35 वी स्क्वायर अपॉन आर, अगर वेलोसिटी किसमें होती थी मीटर पर सेकंड में। ठीक है, और हिली और स्टीप टेरेन के लिए सेम क्या हो जाता था, only V square upon R. चलिए वेरी गुड, याद है आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल्दी जल्दी करते जाइए इसी तरह से स्पीड के साथ, सारे कुछ आते हैं आपको, सब पढ़ाया हुआ है, सब आता है आपको, और जल्दी जल्दी करते जाइए, स्पीड मेंटेन रखनी है। If N is the algebraic difference of grades, S is the minimum sight distance in meters, the length L of summit curve, summit curve की लेंथ, तो आंसर बी हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर एजम्पशन क्या था, एजम्पशन ये था कि जो लेंथ ऑफ कर्व है L is more than S, अगर L less than L हो जाएगा तो क्या होता था, two S minus four point four upon N, है ना, यही होता था। चलिए एजम्पशन का ध्यान रखना है। Next question, इसको कीजिए, ये कितनों को याद है इसको देखते हैं। <laughs> डिफ्रेंशिएट करके पलट देंगे। <laughs> वेरी गुड, शशांक को याद है कैसे बताएँ हैं, बहुत बढ़िया। हाँ जी, ये बताइए ये कितनों को याद है। If the cross slope of a terrain is 20% according to IRC classification, ये कैसा टेरेन होगा? बहुत बढ़िया, सबको याद है, क्या बात है। वेद का मतलब डी नहीं होगा, बी होगा, बी होगा। जीरो, चलो यहीं पर देख लो, तो जीरो से टेन होता है तो प्लेन, टेन टू ट्वेंटी फाइव होता है तो रोलिंग, पच्चीस से साठ होता है तो माउंटेनस, और साठ से ज़्यादा होता है तो स्टीप। ठीक है, वेरी गुड, सभी को याद है, क्या बात है। मुझे तो लगा भूल गए होगे तुम लोग, मुझे लगा था भूल गए होगे। A line on either side of the road between, ये तो कर ही लोगे यार। No building activities permitted, it is building line. आगे बढ़ते हैं, इस पर टाइम खराब नहीं करते। Building line. Next question, according to the Indian Road Congress the ruling slope of road should not be more than, should be more than कितना? रूलिंग स्लोप सी या डी? इसका आंसर होगा डी, वन इन थर्टी, वन इन थर्टी, ठीक है, वन इन थर्टी। बेटा रूलिंग है, लिमिटिंग नहीं है। रूलिंग पूछा है, लिमिटिंग नहीं पूछा है। अभी इसको दोबारा करेंगे, लास्ट टाइम इसमें करेक्शन भी करवाया था, ठीक है। अभी आगे वैल्यूज आएँगी, फिर अभी और करेंगे दोबारा, ठीक। The absolute minimum radius for a horizontal curve design for a speed of 80 kmph, इसको कीजिए आप जरा।
एक सेकेंड वेट कीजिएगा। चलो मैं यही वैल्यूज़ बता देता हूँ। ये मैंने लास्ट टाइम भी इसमें करेक्शन करवाया था आपको, देखो यहाँ पर समझ लो, वो मैं वहाँ ढूंढ रहा था, मिल नहीं रही फाइल अभी, फिर आप इतना याद रखो। देखिएगा प्लेन एंड रोलिंग के लिए, प्लेन और रोलिंग, फिर आपके पास हो जाएगा हिल्ली और फिर आपके पास हो जाएगा स्टीप, ठीक है। इधर हम लोग क्या करते थे, यहाँ लिखा था रूलिंग, यहाँ था आपके पास लिमिटिंग और यहाँ था आपके पास एक्सेप्शनल, यहाँ क्या था एक्सेप्शनल। तो आपको ये बताया था मैंने कि यहाँ ध्यान देना, यहाँ पर आएगा आपके पास, और तो कुछ याद नहीं रहता लेकिन हमें इतना याद रहता है फाइव सिक्स सेवन और यहाँ होता है फाइव सिक्स सेवन। तो जब आपको टेरेन गिवन नहीं है, जब आपको टेरेन गिवन नहीं होता तो आप क्या मानकर चलते हैं, प्लेन एंड रोलिंग मानकर चलते हैं। तो बेटा फाइव यहाँ पर लिमिटिंग होता है, तो फाइव किसका एवरेज आता था, ये होता था थ्री पॉइंट थ्री और ये होता था सिक्स पॉइंट सेवन, इनका एवरेज फाइव होता था लिमिटिंग। इधर हिल्ली में ये पाँच होता था, ये सात होता था, सात पाँच बारह का एवरेज छः आता था, और इधर ये सिक्स होता था और ये इधर एट होता था, तो सिक्स और एट का एवरेज सेवन आता था।
ठीक है, तो इसलिए आप सभी 5% दे रहे थे, तो मैंने कहा इसको वेरीफाई करना बहुत ज़रूरी है। 5% लिमिटिंग है, आपसे पूछा रूलिंग, तो रूलिंग ग्रेडियंट 3.3, ठीक है। तो कम, अगर आपको ये याद है तो इससे आप वैल्यूज़ बना सकते हैं, इससे आप वैल्यूज़ बना सकते हैं, ठीक है। इधर तो आसान है, हिल्ली का आसान है, 6 से 1 कम कर दो 1 बढ़ा दो, स्टीप का आसान है, 1 कम कर दो 1 बढ़ा दो, बस प्लेन एंड रोलिंग में इसको याद रखना, ये 3.3 यानी कि 1 इन 30 और ये 6.7 और ये 5 लिमिटिंग है। अभी क्लियर हो गया? अभी तो वॉइस आ रही है नहीं आ रही? अभी ठीक है आवाज़? आवाज़ आ रही है ना? आवाज़ आ रही है? जल्दी बताइए, क्लियर हो गया? कोई दिक्कत? ठीक है, अब तो कोई डाउट नहीं इस वाले क्वेश्चन में। इसको मैंने करेक्शन करवाया था, ये बुक में गलत था लास्ट टाइम, ठीक है, ये आपको करेक्शन भी करवाया था। ठीक है, चलिए अगला सवाल। The absolute minimum radius for a horizontal curve designed for a speed of 80 kmph given the permissible value of super elevation. तो दो तरह की मिनिमम रेडियस होती थी, एक रूलिंग मिनिमम, एक एब्सोल्यूट मिनिमम। रूलिंग मिनिमम के लिए हम लोग रूलिंग डिजाइन स्पीड लेते थे और एब्सोल्यूट मिनिमम के लिए हम लोग minimum value, minimum design speed लेते थे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या दे रखा है, coefficient of friction and super elevation. Super elevation 0.04 और coefficient of friction 0.16 is equals to 80 K M P H. तो 80 इंटू 80 अपॉन 127, आर पूछा है ना रेडियस, तो रेडियस निकाल दोगे यहाँ से, कितनी आ रही है वैल्यू, सॉल्व कर लेना, 252 आ जाएगी, 252 हो जाएगी, ठीक है। चलिए next question, which one of the following is not a type of transition curve. तो देखो क्लोथॉइड, लेमनिस्केट और क्यूबिक पैराबोला, ये तीनों जो होते हैं ट्रांजिशन कर्व होते हैं। जो पैराबोला होता है वो हमारा ट्रांजिशन कर्व नहीं होता है, इसमें ये आंसर नहीं होगा, ये नहीं होगा, आंसर आपका पैराबोलिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पैराबोलिक हो जाएगा। Next question, At highway stretches where the required overtaking sight distance cannot be provided, in such section it is necessary to incorporate at least. इसमें कोई आज बच्चा कोई टेलीग्राम ग्रुप में भी परेशान था इस क्वेश्चन को लेकर, ठीक है। तो बेटा जहां देखो इस बात को समझिएगा, मान लीजिए यहां पर कोई व्हीकल है और ये अपने आगे चलने वाले इस व्हीकल को क्या कर रहा है, ओवरटेक कर रहा है, और यहाँ इधर से ये कोई सामने से अपोजिट से ये कोई गाड़ी आ रही है। अब ये व्हीकल क्या करेगा, ये व्हीकल क्या करेगा, इसको ओवरटेक करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन इसको इतनी इतनी ज़्यादा दूर से वाली गाड़ी दिख नहीं पाई, तो पता चला ये ओवरटेक करने वाला था, लेकिन इसको यहाँ पर आके लगा कि मैं ओवरटेक नहीं कर पाऊंगा। अब ये यहाँ पर आकर फंस गया, तो अब ये ओवरटेक भी नहीं कर सकता, क्योंकि अगर ये ओवरटेक करने के लिए आएगा तो इस वाली गाड़ी से यहाँ कोलिजन हो जाएगा। तो जब ये यहाँ से यहाँ ओवरटेक नहीं कर पाएगा और साइड में ये वाली गाड़ी है, तो यहाँ पर आकर ये क्या करेगा, ब्रेक लगाएगा, और ये भी ब्रेक लगाएगा। तो अब ये दोनों भले ही रोड आपके पास क्या है, two lane two way traffic है, यहाँ पर ये two lane two way traffic है, लेकिन ये वाली गाड़ी और ये वाली गाड़ी दोनों क्या आ गए, आमने सामने आ गए। तो अब क्योंकि ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस अवेलेबल थी नहीं, ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस अवेलेबल थी नहीं, तो ये दोनों गाड़ियां अब क्या करेंगी, ये दोनों गाड़ियां अब क्या करेंगी, ब्रेक लगाएंगी। और जब ये दोनों गाड़ियां ब्रेक लगाएंगी तो इनको क्या करना पड़ेगा, रुकना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, two times stopping sight distance, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इंटरमीडिएट साइट डिस्टेंस, ये हमें प्रोवाइड करनी पड़ेगी, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, twice the stopping sight distance, ये लॉजिक था। अब कुछ बच्चे कहते हैं सर आपने तीन से फाइव टाइम्स बताया था, थ्री टू फाइव टाइम्स। बेटा वो थ्री टू फाइव टाइम्स जो था वो ओवरटेकिंग ओएसडी का थ्री टू फाइव टाइम्स था। पहली बात तो, पहली बात तो वो क्या था, ओएसडी का थ्री टू फाइव टाइम्स था, ना कि स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस का। ये जो ओवरटेकिंग जोन जो होते हैं, तो ये पहली बात तो थ्री टू फाइव टाइम्स ओएसडी होता है, ए, तो इसमें तो कंफ्यूज होने का कोई मतलब ही नहीं है, इसमें तो कंफ्यूज होने का कोई मतलब ही नहीं है। बीपी सिंह जी कितनी पुरानी बातें कर रहे हो बालक। जिन बच्चों को लग रहा है ना ये क्वेश्चन हो गए हैं, ये एक्चुअल में पेड बैच में आपको थ्योरी के साथ करवाए थे, इस वाले बैच में नहीं करवाए, यहाँ पर यूट्यूब पर नहीं करवाए हैं क्वेश्चन, ये क्वेश्चन यूट्यूब पर नहीं हुए हैं, पेड बैच में थ्योरी के साथ करवाए थे। तो ठीक है ना, सारे इंपॉर्टेंट है, दोबारा रिवाइज हो जाएगा, दोबारा आपका क्या हो जाएगा, रिविजन हो जाएगा फटाफट। और कुछ चीज़ें नई भी जानने को मिली होंगी, जैसे यहाँ पर ये समझ में आया होगा कि आईएसडी क्यों लेकर चल रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यूट्यूब पर तो नहीं हुआ है ना ये question. The instrument use to measure roughness index is, तो बम्प इंटीग्रेटर, क्या बताया था, bump integrator. Next question, A summit curve is formed at the intersection of a 3% up gradient and 5% down gradient. तो 3% का अप ग्रेडियंट है, 3% का, और 5% का क्या है, डाउन ग्रेडियंट है, ठीक है। To provide a stopping sight distance of 128 metre length of summit curve. तो इनके बीच में हमने क्या करना है, एक समिट कर्व प्रोवाइड करना है, जिसके लिए एसएसडी आपको दी हुई है कितनी, 128 मीटर, 128 मीटर, ठीक है। तो क्या आंसर आएगा इसका? तो पहले आप क्या कर लेंगे, एज्यूम कर लेंगे। क्या एजम्पशन लेके चलेंगे, क्या एजम्पशन लेकर चलेंगे, एजम्पशन लेके चलेंगे कि जो लेंथ ऑफ कर्व है वो एसएसडी से ज्यादा है। तो देखिए एन वन तीन परसेंट, एन टू माइनस का फाइव परसेंट डाउनग्रेड हो रहा है। तो आप पहले क्या करेंगे, चेंज इन ग्रेडियंट निकाल लेंगे। तो चेंज इन ग्रेडियंट हो जाएगा आठ परसेंट का, ठीक है। ये जो चेंज होता है यहाँ पर, यानी कि जो डिफ्लेक्शन हो रहा है बेसिकली ये this is eight percent, eight percent का चेंज हो रहा है, ठीक है। अब सारी वैल्यूज यहाँ पे रख दीजिएगा आप, सारी वैल्यूज यहाँ पर रख दीजिएगा, ठीक है। एट, वन ट्वेंटी एट का स्क्वायर परसेंट में है ना, इसलिए एट बाई हंड्रेड कर दिया, परसेंटेज में जीरो पॉइंट फोर, तो ये वैल्यू आ जाएगी। लेंथ ऑफ समिट करावाएगी टू नाइन्टी एट, ठीक है। चलिए फटाफट जल्दी जल्दी करेंगे, अभी सर्वे के भी बहुत सारे क्वेश्चन करने हैं आज, लेवलिंग, लेवलिंग खत्म करनी है सर्वे में, पूरा कंप्लीट लेवलिंग के क्वेश्चंस करेंगे आज, ठीक है। Identify the incorrect statement for Bernoulli's lemniscate used as a transition curve in modern roads, ठीक है, इसको बताइए। The rate of increase of curvature decreases towards the circular curve. Deflection angle is exactly 3 times the polar angle. It is a symmetric curve more closely to an autogenous curve. The rate of increase of curvature increases towards the circular curve. तो ये rate of increase of curvature समझते हैं क्या होता है। तो ध्यान दीजिएगा, मान लीजिए हमने कहा था कि ये एक आपके पास क्या है, एक स्ट्रेट रोड है, और यहाँ पर एक क्या है आपके पास, एक सर्कुलर कर्व है। क्या है, सर्कुलर कर्व। अब इस सर्कुलर कर्व और इस रोड के बीच में हमें क्या करना है, एक टेंजेंशियल, एक ट्रांजिशन कर्व प्रोवाइड करना है। तो यहाँ से जो ये ट्रांजिशन कर्व जाता है, तो ध्यान दीजिए, ये जो है आपके पास ये ट्रांजिशन कर्व है, ये जो है वो सर्कुलर कर्व है। तो यहाँ पर देखिए रेडियस होती है इन्फिनिटी और यहाँ पर रेडियस होती है आर, रेडियस होती है आर, ठीक है। अब यहाँ पर दीजिएगा इनिशियली, देखो सोचो इन्फिनिटी से, इन्फिनिटी से यहाँ पर किसी पर्टिकुलर वैल्यू तक आने में, इट इज लाइक कि मान लीजिए टेन थाउजेंड से वैल्यू आई थाउजेंड और थाउजेंड से वैल्यू आई सौ और सौ से वैल्यू आई दस और दस से वैल्यू आई एक। तो आप देख रहे हैं इनिशियली क्या होगा, रेडियस में डिफरेंस बहुत ज्यादा होगा। इनिशियली रेडियस का डिफरेंस क्या होगा, बहुत ज्यादा होगा। तो कर्वेचर क्या होता है, कर्वेचर होता है वन अपॉन आर। रेडियस जितनी तेजी से डिक्रीज करेगी कर्वेचर उतनी तेजी से बढ़ेगा, ठीक है। तो D R by D X, D R by D X जितना ज्यादा होगा D C by D X भी उतना ही ज्यादा होगा। जितनी तेजी से रेडियस चेंज होगी उतनी ही तेजी से कर्वेचर चेंज होगा। तो इनिशियली रेडियस बहुत तेजी से चेंज होती है तो कर्वेचर में चेंज भी बहुत तेजी से आएगा। जैसे जैसे हम सर्कुलर कर्व के पास आते हैं रेडियस स्लोली चेंज होती है। इनिशियली रेडियस तेजी से, बाद में धीरे चेंज हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर जो रेट होगा वो ज्यादा होगा और यहाँ पर रेट क्या होगा, कम होगा। तो इसका आंसर क्या होगा, D. The rate of increase of curvature increases. Answer इसका डी नहीं ए होना चाहिए, उल्टा बोल दिया। नहीं, the रे-, the rate of increase of curvature increases towards the circular. Answer इसका ए होना चाहिए, ए, ना कि डी, ना कि डी, ठीक है। डिक्रीज होना, आंसर ए होना चाहिए ना कि डी होना चाहिए, ठीक है। आंसर ए होना चाहिए।
अच्छा इनकरेक्ट पूछा है क्या? ओ सॉरी, ठीक है, इनकरेक्ट पूछा है, ओके इनकरेक्ट पूछा है। मैं एक्चुअली एक्सप्लेनेशन सही, ठीक है, ठीक है, आंसर डी होगा। मैं वही सोच रहा, एक्चुअली क्या हो गया, मैं एक्सप्लेन करने के चक्कर में मैंने ये दे, ये नहीं देखा मैंने कि इनकरेक्ट पूछा है, इनकरेक्ट पूछा है, इसलिए आंसर डी होगा, <laughs> आंसर डी होगा, ठीक है। एक्चुअली मेरे से क्योंकि जब मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ तो ये छुप गया है, आपसे इनकरेक्ट पूछा, मैं वही कहूँ कि ये गड़बड़ क्या, आंसर डी होगा, इनकरेक्ट पूछा इसलिए answer is D, A is correct so D is, D is incorrect, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ डी इज इनकरेक्ट, ठीक है। हाँ सर कंफ्यूज इसलिए हो गए क्योंकि सर के सामने, सर के सामने से छुप गया, ठीक है। चलो भाई वही कह रहा है ये क्या गड़बड़ है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करो। मैं कह रहा लॉजिक तो अपना बिल्कुल सही है, लॉजिक में तो कहीं कोई गड़बड़ है नहीं, फिर क्या दिक्कत है। Now calculate the equilibrium super elevation required for a road 7.5 meter wide on a curve 240 meter radius for a permissible speed of 80 kmph. तो देखो E plus F बराबर होता है V square upon one twenty seven R. Equilibrium super elevation का मतलब होता है कि फ्रिक्शन को नेग्लेक्ट कर दोगे, ठीक है, फ्रिक्शन को नेग्लेक्ट कर दोगे, ठीक है, फ्रिक्शन को नेग्लेक्ट कर दोगे। मिथिलेश यादव बाकी ऑप्शन हमें भी नहीं आते, या फिर पूरा पढ़ना पड़ेगा, पोलर एंगल क्या होता है, ये क्या होता है, वो क्या होता है, नो नीड, ठीक है। बल्कि ये क्वेश्चन प्राइम एग्जांपल है कि जब हमें बाकी ऑप्शन नहीं भी आते होते हैं तब भी हम क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रिक्शन को जीरो करके आप सुपर एलिवेशन निकाल दीजिएगा। लेकिन यहाँ पर समस्या क्या है कि सुपर एलिवेशन जो है वो आपका सेंटीमीटर किलोमीटर इस तरीके से दिया, किलोमीटर में सुपर एलिवेशन, <laughs> शाबाश, ठीक है। तो डी और सी तो वैसे ही खत्म हो जाएँगे, डी और सी तो वैसे ही खत्म हो जाएँगे क्या, 1557 सेंटीमीटर 1.57 किलोमीटर, ये तो वैसे ही खत्म हो जाएँगे, ठीक है। तो अब याद रखिएगा जो सुपर एलिवेशन वो होता है वो क्या होता है, ये रेशियो हम लोग लेते हैं, तो यहाँ पर tan theta is equals to capital E upon B, या बेसिकली वैसे तो बी ये होता है, तो हम लोग टेन थीटा बराबर अप्रोक्सीमेटली साइन थीटा ले लेते हैं और ये हो जाता है ई अपॉन बी, ठीक है। तो यहाँ से आप कर दोगे ई अपॉन बी बराबर V square upon one twenty seven R, तो ई बराबर क्या हो जाएगा B B square upon one twenty seven R. सब कुछ आपको दिया हुआ है, सॉल्व कर लेंगे। स्पीड आपको दे रखी है, रेडियस आपको दे रखी है, रोड की विड्थ कैपिटल भी आपको दे रखी है, ठीक है। तो वैल्यू रखिए, आंसर पाइए, वैल्यू रखिए, आंसर पाइए, आपका आ जाएगा 157.5 सेंटीमीटर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिए।
If R is the radius of curve and L is the length of long chord, then the shift of the curve. Shift क्या होता था? ट्रांजिशन कर्व को, क्योंकि पहले आपका ये क्या था, रोड मतलब स्ट्रेट रोड थी और यहाँ पर हमने सर्कुलर कर्व बढ़ाया था, सर्कुलर कर्व था। लेकिन अब इन दोनों के बीच में क्या कर रहे हैं हम लोग, एक ट्रांजिशन कर्व लगा रहे हैं, इसलिए इसको रोड विड्थ का रोल क्या बात कर रहे हो, तो एल एस स्क्वायर अपॉन क्या होता था, ट्वेंटी फोर आर। भैया रोड विड्थ का रोल ये बताओ, ये आपको स्लोप का फॉर्मूला बताया ना बेटा, यहाँ पर बी क्या है, ये बी क्या है, रोड की विड्थ ही है ना, बी इज रोड विड्थ, समझ गए। इसका मतलब बेसिक नहीं पढ़ा पहले बेटा, पढ़ाई करोगे ना तभी तो क्वेश्चन थोड़ा बहुत थ्योरी पढ़ के आना पड़ेगा। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे तो केवल जल्दी जल्दी रिवीजन कर सकते हो। If coefficient of lateral friction is 0.15 and super elevation rate is 0, then safe travelling speed of a vehicle on a horizontal curve of radius 153 meter will be. तो E प्लस एफ बराबर कैपिटल V स्क्वायर अपॉन 127 आर। पिछले क्वेश्चन में फ्रिक्शन जीरो किया था, इस बार सुपर एलिवेशन जीरो कर दिया। इस बार क्या कर दिया, सुपर एलिवेशन जीरो कर दिया। तो V बराबर क्या हो जाएगा, 127 एफ आर। रेडियस दिया है, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन दिया है, निकाल दो इसको। तो अंडर रूट में 0.15 इंटू 127 तो है ही, और रेडियस कितनी दे रखी है, 153। 153 कैलकुलेशन करनी पड़ेगी बालक, कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। तो कैलकुलेशन करने के लिए क्या किया जा सकता है, कैलकुलेशन करने के लिए अप्रोक्सीमेटली, वैसे क्लोज वैल्यू है, अगर अप्रोक्सीमेटली करना चाहें तो क्या इसे हम 150 मान लें और इसको 125 मान लें, करके देखें क्या। ठीक है, तो आप कर सकते हो इसको 150 मानो तो ये हो जाएगा आपके पास 15 बाहर आ जाएगा और 125 का 5 बाहर हो जाएगा, अंडर रूट में आ जाएगा आपके पास फाइव बाई टेन। तो देखते हैं एक सेकंड, थोड़ा सा भिड़ा कर ऐसे।
हाँ यही गड़बड़ है, इससे आंसर क्यों नहीं आ-, इससे आंसर क्यों नहीं आ रहा? इससे आंसर इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि हमें चाहिए मीटर पर सेकंड में, और यहाँ पर जो वेलोसिटी आएगी वो के एम पी एच में आएगी, ठीक है, इसीलिए गड़बड़ हो रही है, इसीलिए गड़बड़ हो रही है। तो आप यहाँ पर सीधे सीधे क्या करो, क्योंकि आंसर आपको मीटर पर सेकंड में चाहिए, तो आप सीधे सीधे क्या लगाओ, ई प्लस एफ बराबर V square upon R G ही लगाओ तो बेटर है, यहीं से लगाओ, ठीक है, यहीं से लगाओ तो आपका आंसर जल्दी आएगा, नहीं तो उसे फिर वहाँ से वैल्यू निकाल कर फिर मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो इट इज़ बेटर ऑप्शन। तो अब हो जाएगा अंडर रूट में 0.15 कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, आर की वैल्यू 153 और जी की वैल्यू 9.8, 9.81। अब देखो, अब हम लोग अप्रोक्सीमेशन लगा सकते हैं। अप्रोक्सीमेशन लगाने के लिए क्या करो, ये 0.15 इस 153 को मान लो 150 और 9 इसको हमने कम कर दिया और 9.81 को हमने कर दिया 10, तो इस वाले जीरो दो जीरो से डेसिमल चला गया और 15 बाहर आ गया। अब अप्रोक्सीमेशन लग गया आपका, अब अप्रोक्सीमेशन लग गया, ठीक है, ठीक है। तो 153 को कम कर दिया 150 और 9.81 को बढ़ा दिया 10, तो आपके पास आंसर आ जाएगा 15, ठीक है। तो option A is the correct answer, correct answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, ये भी बताना पड़ेगा। तो super elevation is provided on a curve at, ठीक है, super elevation provide on a curve at, कहाँ प्रोवाइड करते हैं? आउटर एज पर प्रोवाइड करते हैं। Next question, design of horizontal and vertical alignment, super elevation, sight distance and grades are affected by length of vehicle, width of vehicle, speed of vehicle, height of vehicle. तो वैसे तो सबसे अफेक्ट करते हैं, बट सबसे इंपॉर्टेंट क्या है आपका? Speed of the vehicle, speed of the vehicle. तो आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, The ruling minimum radius of horizontal curve of a national highway in plain terrain for ruling design speed of 100। ये सवाल अच्छा होता अगर स्पीड नहीं दी होती तो हम खुद से एज्यूम करते 100। सुपर एलिवेशन दे रखा है, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन दे रखा है, ठीक है। तो अगेन क्या लगा देंगे भाई, ई प्लस एफ बराबर, अब तो आपको क्या करना पड़ेगा, V square upon one twenty seven R ही लगाना पड़ेगा क्योंकि वेलोसिटी क्या है के एम पी एच में। तो zero point zero seven plus zero point one five बराबर hundred into hundred upon one twenty seven into R, यहाँ से आर की वैल्यू निकाल लीजिएगा। ठीक है, आर की वैल्यूज निकाल लीजिएगा। हज़ार बटा थ्री, ठीक है, अप्रोक्सीमेशन काम नहीं करेगा because ये तीन वैल्यूज ना बहुत क्लोज वैल्यूज हैं, एग्जैक्टली ही exactly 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 ही। तो आप सीधे सीधे क्या लगाओ, ई प्लस एफ बराबर वी स्क्वायर अपॉन आर, तो सबसे अफेक्ट करते हैं exactly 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 exactly. अभी ठीक हो गई क्या, ये अभी भी हो रहा है? <laughs> वो ना लैपटॉप की बैटरी खत्म हो गई थी। चलिए मैं सोचा कि <laughs> चलो चलिए next question. A district road with a bituminous pavement has a horizontal curve of 1000 meter for a design speed of 75 kmph. The super elevation is, super elevation is कितना होगा इसका आंसर?
वन इन फोर्टी आ गया। तो अभी आपको क्या करना है, इसको डिज़ाइन करना है। सुपर एलिवेशन क्या करना है आपने, डिज़ाइन करना है। तो 75% स्पीड के लिए डिज़ाइन करते थे तो वी स्क्वायर अपॉन क्या हो जाएगा, 225 आर हो जाएगा। तो ई बराबर देगा, वेलोसिटी कितनी है, 75 into seventy five upon two twenty five into R is thousand. तो ये कितना आ रहा है आपके पास, वन इन फोर्टी। अच्छा इसको एक मिनट चेक करो, वन इन फोर्टी मतलब कितना परसेंट हो गया अगर हम परसेंट पे निकालें तो 2.5%, ढाई परसेंट हो गया। अब ढाई परसेंट सात परसेंट से तो कम है। और कैम्बर कितना देना होता था बिटुमिनस पेवमेंट के लिए, कैम्बर 1.7 से 2 और 2 से 3 है ना, ठीक है। याद रखिएगा मिनिमम सुपर एलिवेशन कैम्बर के बराबर देना होता है, तो मिनिमम को भी चेक कर लीजिएगा एक बार। मिनिमम सुपर एलिवेशन जो होता है वो कैम्बर के बराबर देना होता है, तो अगर कैम्बर से कम वैल्यू आ गई तो फिर आप सुपर एलिवेशन क्या दोगे, कैम्बर के बराबर देना पड़ेगा। बट ढाई परसेंट आ रहा है, इसका मतलब ठीक है, ठीक है, इसका मतलब ठीक है। हाँ, बिटुमिनस के लिए, थिन बिटुमिनस के लिए 2 से 3 होता है, ढाई परसेंट आ रहा है मतलब ठीक है। मिनिमम से तो ज़्यादा है ना, मिनिमम से ज़्यादा है। चलो next question, A car driver driving in a fog passes a pedestrian who was walking at the rate of 2 kmph. यहाँ पर एक भाई साहब हैं, ये 2 kmph की स्पीड से चल रहे हैं। Uh, in the same direction the pedestrian could see the car for 6 minutes. यहाँ पर कोई कार थी जो किसी स्पीड से जा रही थी, यहाँ से ये कार जा रही थी, तो ये भाई साहब ने ये कार को देखा तो ये 6 मिनट तक ये कार जो है वो दिखती रही, ये कार 6 मिनट्स तक दिखती रही, ठीक है। And it was visible to him up to a distance of 0.6 kilometre, और यहाँ से जो डिस्टेंस है वो 0.6 किलोमीटर है।
रुपेश सोनी सर कहाँ पर 225? अरे बालक आप पेड बैच में हो ना रुपेश सोनी, आप तो शायद पेड बैच में हो या नहीं हो आप? मेरे ख्याल से आपने तो बैच ले रखा है, वो लेक्चर दोबारा क्यों नहीं देखते हो? अगर डाउट है तो चलो मैं फिर भी बता दूंगा, पहले इस सवाल को करते हैं। What was the speed of the car? Car की स्पीड निकालनी है, ठीक है, कार की स्पीड निकालनी है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, रिलेटिव स्पीड का कॉन्सेप्ट लगाएंगे, रिलेटिव स्पीड का। तो आपको मालूम है जब कोई दो व्हीकल या एक ही डायरेक्शन में जाते हैं तो रिलेटिव स्पीड क्या होती है, माइनस होती है। तो जो गाड़ी की हमने क्या कर दिया, अब इसको स्टॉप कर देंगे, इसको क्या कर देंगे, स्टॉप कर दो। इसको स्टॉप कर दिया जाए तो इसकी जो स्पीड हो जाएगी वो v की जगह कितनी रहेगी, v minus two. तो कार की जो रिलेटिव स्पीड है वो v minus two है और इन दोनों की जो रिलेटिव डिस्टेंस है वो 0.6 किलोमीटर है। तो हम क्या बोलेंगे कि 0.6 किलोमीटर की डिस्टेंस को v minus two kilometre per hour से कितना टाइम लग रहा है, से कितना टाइम लग रहा है, 6 मिनट, यानी कि six upon sixty hour, six upon sixty hour. तो ये वन अपॉन टेन इधर जाके रहेगा सिक्स और सिक्स प्लस टू तो एट आ जाएगा। तो v बराबर क्या आ जाएगा, एट के एम पी एच आ जाएगा। रिलेटिव स्पीड से कर दो, ये रिलेटिव स्पीड के कॉन्सेप्ट से कर दो तो आपके पास एट के एम पी एच आ जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत? चलिए अब ये आपका डाउट क्या कह रहे हैं कि डाउट ऑफ द डिकेड 127 और 1225। अरे भाई साहब ये इतनी बार बताया जा चुका है बेटा, ध्यान दो। जब हमें सुपर एलिवेशन डिजाइन करना होता है, डिजाइन ऑफ सुपर एलिवेशन, तो याद रखिएगा जब हम लोग सुपर एलिवेशन को डिजाइन करते हैं तो स्टेप 1 में हम लोग फ्रिक्शन को नेग्लेक्ट करते हैं। स्टेप 1 में हम लोग क्या करते हैं, नेग्लेक्ट दी फ्रिक्शन। और जब फ्रिक्शन को नेग्लेक्ट करते हैं तो सुपर एलिवेशन को केवल डिजाइन स्पीड के 75% के लिए डिजाइन करते हैं, यानी कि जहां पर वेलोसिटी आनी होती है वहां पर 0.75 वेलोसिटी आती है और अपॉन में आता है आरजी, क्योंकि कुछ ना कुछ फ्रिक्शन तो रहेगा। तो यहां से ई की वैल्यू आती है V square upon two twenty five R, ठीक है, ई की वैल्यू आती है V square upon two twenty five R. तो 225 तब लेते हैं जब हम लोग फ्रिक्शन को नेग्लेक्ट कर देते हैं और सुपर एलिवेशन को 75% स्पीड के लिए डिजाइन किया जाता है। तो यहाँ पर ये 0.75 आता है और ये g की वैल्यू पुट कर देते हैं और वेलोसिटी को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करते हैं। वो सारे फैक्टर जब हम लोग कंसीडर कर लेते हैं तो 225 आता है। But this value should not be more than 7%। अगर ये वैल्यू 7% से ज़्यादा आ गई, इसका मतलब खाली सुपर एलिवेशन पर हम लोग रिलाई नहीं कर सकते, तो आपको फ्रिक्शन को भी कंसीडर करना पड़ेगा, फ्रिक्शन को भी कंसीडर करना पड़ेगा। तो अब जब हम लोग V square upon R G लगाते हैं, यही होता है ना, तो यहाँ पर याद रखिएगा, अब ये जी को हटा दो, अब यहाँ पर आता है आपके पास 127 आर, ठीक है। तो 127 आर में फुल स्पीड लेते हैं और ये स्पीड यहाँ पर क्या होती है, के एम पी एच में। तो ऑलरेडी इसमें जो फाइव बाई एटीन वाला फैक्टर होता है वो लग चुका होता है। तो जब सुपर एलिवेशन और फ्रिक्शन दोनों को कंसीडर करोगे और फुल डिजाइन स्पीड को लोगे तो अपॉन में 127 आएगा। और जब आप फ्रिक्शन को नेग्लेक्ट करते हैं और 75% स्पीड के लिए डिजाइन करते हैं तब 225 आएगा। चंद प्रताप कह रहे हैं मुझे लगता है थ्योरी में तो समझ में आता है बट क्वेश्चन में कौन सा फॉर्मूला लगाएँगे ये कंफ्यूजन रहता है। कंफ्यूजन की बात ही नहीं, अभी हमने पीछे क्वेश्चन किया था बिटुमिनस सरफेस वाला, ये वाला, इसमें क्या बोल रहा है, a district road with a bituminous pavement has a horizontal curve of 1000 metre for a design speed of 75 K M P H, the super elevation is. क्या बेटा यहाँ पर बताओ फ्रिक्शन की बात की है, यहाँ पर कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन दिया है क्या? नहीं, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन नहीं दिया है। इसका मतलब यहाँ पर आपने सुपर एलिवेशन डिजाइन करना है, इसका मतलब यहाँ पर क्या करना है, सुपर एलिवेशन डिजाइन करना है, ठीक है। सुपर एलिवेशन डिजाइन का क्वेश्चन है, तो आप डिजाइन का क्वेश्चन होगा तो वहाँ पर क्या करेंगे, 225 आर लेंगे, 225 आर लेंगे। बाकी जितने क्वेश्चन करोगे उतना सीखोगे। चलिए next question, the difference in elevation between inner and outer edge of carriageway. ये कैरिजवे है, इसका ये आउटर एज है और ये इनर एज है। 7 मीटर विड्थ है और ये दे रखा है आपके पास 0.42 metre. What is the rate of super elevation? E बराबर क्या हो जाएगा, 0.42 अपॉन 7 और इंटू क्या 100, 6% आ जाएगा क्या, सात छह बयालीस।
ठीक है, तो 6.0%। Next question, what is the limiting gradient, what is the limiting gradient recommended by IRC for roads in plain terrain? अब देखो, अभी आता है plain, plain and rolling terrain, mountainous terrain और आपका स्टीप टेरेन। और इधर क्या बताया था आपको, रूलिंग, लिमिटिंग एंड एक्सेप्शनल। तो 5 6 7, 5 6 7, ठीक है, 6 7 8, 3.3, 6.7। हमसे पूछा क्या है इस बार, लिमिटिंग पूछा है प्लेन और रोलिंग के लिए, तो प्लेन के लिए लिमिटिंग 5, तो आपको जो 5% याद आ रहा था पुराने वाले सवाल में, ये याद आ रहा होगा। अब आंसर ए होगा 5%। तो याद रखना है कि आंसर तो याद रख लिया, लेकिन सवाल भी तो याद रखो कि 5% कौन से क्वेश्चन का था। प्लस थ्री की जगह माइनस वन हो जाएगा एग्जाम में, ठीक है। तो अब आंसर ये हो जाएगा। हम्म। ये बेचारा इतना टेंशन में था, टेरेन को टेंशन लिख दिया। Next question, A vehicle has a wheelbase of 6.5 meter. What is the off tracking while negotiating a curved path with a mean radius of 32 meter? तो जो एक्स्ट्रा वाइडनिंग होती थी उसमें ये जो टर्म होती थी N L square upon two R, यही यहाँ पर क्या होता था, ऑफ ट्रैकिंग होता था, ऑफ ट्रैकिंग, ठीक है। तो यानी कि केवल आपको N L square upon two R की वैल्यू निकालनी है। अब vehicle has a wheel base, अब हमें नंबर ऑफ लेन तो दी नहीं है तो 1 ही मानेंगे। आर कितना दिया 32, तो ये रहेगा 64 मान लो इसको, तो 64 इससे लगभग लगभग काट दो 0.1, तो 0.65, तो आंसर 0.66 हो जाएगा, है ना, 0.66। यहाँ पर लग सकता है अप्रोक्सीमेशन, यहाँ पर लग सकता है अप्रोक्सीमेशन, ठीक है। बत्तीस दूनी चौंसठ, उसको लगभग लगभग मान लिया 65, काट दिया तो वहाँ से आ गया। Next question, while aligning a hill road with a ruling gradient of 6%, a horizontal curve of radius 60 meter is encountered. Find the compensated gradient. Important question.
हाँ ये बात भी बिल्कुल सही है तनिष्का जी। While aligning a hill road with a ruling gradient of 6%, a horizontal curve of radius 60 meter is encountered. Find the compensated gradient at the curve. तो सभी का आंसर आ गया, कुछ का आ रहा है 4.75, कुछ का आ रहा है 4.5, ये क्या चक्कर है? ठीक है, चलिए भाई फटाफट देखिए, सुबह किया था, बहुत बढ़िया। तो देखिए ग्रेड कॉम्पेंसेशन क्या होता था आपका, ये वैल्यू होती थी 30 plus R upon R, but it should be less than is equals to 75 upon R. तो 30 प्लस रेडियस कितनी है 60 अपॉन 60, तो less than is equals to 75 upon 60, तो 30 प्लस 60 अपॉन 60 से आ गया 1.5, but it should be less than is equals to 1.25, ठीक है 1.25, लेकिन 1.25 से तो कम नहीं है, तो आप मैक्सिमम कितना ग्रेड कॉम्पनसेट कर सकते हो, 1.25% कर सकते हैं। अब था कितना 6%, तो उसमें से 1.25% को माइनस किया तो 4.75% आ गया, जो कि 4% से ज़्यादा है, इसीलिए आप इसी को क्या कर देंगे, आंसर कर देंगे। तो यहाँ पर दो फैक्टर ध्यान रखिएगा, एक तो ये वाला यहाँ पर भी देखना है और ये यहाँ पर भी देखना है कि 4% से ज़्यादा हो, ठीक है, 4% से ज़्यादा हो। एक अपनी ऐसी कॉपी या कुछ नोटबुक बना के रखो जहां पर ऐसे हर एक फॉर्मूले पर एक एक क्वेश्चन आपने सॉल्व कर रखा हो। Now next question, if the length of the vehicle is 6 meter, radius of the curve is 400 meter and the speed is 50 kmph, extra widening required in 4 lane carriageway will be, ठीक है जल्दी कीजिए। तो एक्स्ट्रा विड्थ कितनी थी आपके पास, N L square upon two R plus V upon nine point five under root R. यहाँ पर वेलोसिटी क्या है के एम पी एच में, और ये कब लेते थे फॉर्मूला? जब मीटर पर सेकंड में होता था, बट हमारे पास तो के एम पी एच में ही है ना स्पीड, तो ऊपर वाले यूज़ करो, नीचे वाला क्यों यूज़ करेंगे? बताइए जल्दी से आंसर, कितना आंसर आ रहा है? ठीक है, सही बताइएगा, मेरे पास इसका आंसर नहीं है, बताइए जल्दी से सॉल्व करके। 0.44 आ रहा है, शैलेंद्र का 0.2 आ रहा है, तो 0.44 ही आ रहा है ना भैया, चेक कर लेना शैलेंद्र एक बार दोबारा, 0.44 ही है या नहीं है। विदाउट कैलकुलेटर 0.43 आ रहा है, आप फंस गए आप। <laughs> विदाउट कैलकुलेटर 0.43 आ रहा है तो, तो क्या करें, ज़्यादा वाली वैल्यू लें कम वाली, तो ज़्यादा वाली ले लेना फिर 0.44। चलिए, वैसे तो कैलकुलेशन आसान है इसकी, कैलकुलेशन आसान है, ये 20 सीधे सीधे बाहर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ यही होगा जगन्नाथ जी एग्जाम में। अब क्या करें, कैलकुलेटर अलाउ नहीं है तो करना तो पड़ेगा आपको, एग्जैक्ट कैलकुलेशन करनी सीखनी पड़ेगी। सुमित विश्वास सर सब टॉपिक बता दिया करो, उतना रिवीजन करके आएंगे क्वेश्चन करने से पहले। बेटा एक तो अब एग्जाम के करीब में ये नहीं होता, अब तो आपकी तैयारी ऐसी होनी चाहिए कहीं से पढ़ लो, लेकिन फिर भी अगर आप लेक्चर आप देखो कि लास्ट क्लास में कहाँ तक के क्वेश्चन हुए थे तो उसके आगे ही होगा, ऑब्वियस सी बात है। तो कल बता दिया था कि ज्योमेट्रिक, मैंने बल्कि कल बताया था कि ज्योमेट्रिक डिजाइन खत्म करेंगे, तो मतलब यही सब बता रखा था कल ऑलरेडी, ठीक है। और उधर कंपास सर्वे हुआ था तो उसके बाद लेवलिंग हाईवे में, इसी तरीके से उधर सॉइल में परमेबिलिटी तक के क्वेश्चन करा दिए, तो परमेबिलिटी के बाद कॉम्पैक्शन कंसोलिडेशन होगा। एफएम में प्रेशर मेजरमेंट बता देता, उसके बाद मेटासेंट्रिक हाइट और वो सब होगा, समझ गए। तो ये तो लास्ट क्लास के क्वेश्चंस कहाँ तक करवा दिए उससे आइडिया लग जाएगा आपको खुद।
ये कीजिए भैया, what will be the length of transition curve of a road with radius of curvature 50 meter and design speed of 60 kmph as per rate of change of centrifugal acceleration formula? आ गया सभी का आंसर 156 आ रहा है, वेरी गुड। कैलकुलेटर अलाउ करना चाहिए। <laughs> ठीक है, चलो यार यहाँ से मत करो, खुद ही करवाना पड़ेगा। यहाँ पर दूसरा दूसरा फॉर्मूला यूज़ कर रखा है। ये फॉर्मूला तब यूज़ करते हैं जब आपकी वेलोसिटी के एम पी एच में होती है, ठीक है, zero point zero two one five V cube upon R C, या इसी को आप V cube upon V cube upon R C लिख सकते हो अगर वेलोसिटी आपकी मीटर पर सेकंड में, वेलोसिटी क्या आपकी मीटर क्यूब पर सेकंड में। तो यहाँ पर एल की वैल्यू क्या हो जाएगी आपके पास zero point zero two one five sixty का cube upon fifty into C, लेकिन सी चाहिए, सी की वैल्यू होती है eighty upon seventy five plus B, लेकिन at the same time C की वैल्यू क्या है आपके पास 0.5 से 0.8 के बीच में रहती है ना, तो C is equals to eighty upon seventy five plus sixty, zero point five nine, तो यही वैल्यू ले लेंगे, यहाँ पर पुट कर दीजिएगा, लेंथ आ जाएगी, ठीक है, लेंथ आ जाएगी। और नहीं तो क्या करना पड़ेगा आपको, अगर ये वाला फॉर्मूला लगाना है, इससे करना है, L is equals to L is equals to V cube upon R C, और सी बराबर आपके पास हो जाएगा eighty upon seventy five plus V. तो यहाँ पर तो वेलोसिटी आप के एम पी एच में ही रख दोगे, बट यहाँ पर वेलोसिटी आपको मीटर पर सेकंड में रखनी पड़ेगी। तो 60 को पाँच बटे अट्ठारह से मल्टीप्लाई करोगे या zero point two seven eight, ठीक है भैया। तो फिर यहाँ पर बस यही है कि वेलोसिटी को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करके रखो, अदरवाइज ये वाला फॉर्मूला याद रखो zero point zero two one five V cube upon R C, ठीक है। तो हाईवे में वही है कि एग्जाम में अगर आप के एम पी एच को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करते हो तो टाइम लगता है, तो उससे बेहतर है अगर आप फॉर्मूला याद कर सको तो। हालाँकि हमने बहुत सारे फॉर्मूले तो याद कर लिए हैं, 225 वाला, 127 वाला, 254 वाला, है ना, तो इसको भी कर सकते हैं। हाँ चलिए 0.5 से 0.8 के बीच में लेते हैं ना, 0.5 से 0.8 के बीच में लेते हैं। कैलकुलेट करोगे आप इस फॉर्मूले से, इस फॉर्मूले से कैलकुलेट करोगे और वैल्यू 0.5 से 0.8 के बीच में आनी चाहिए। बीच में आ रही है तो ठीक है, 0.5 से कम आएगी तो 0.5 ले लोगे और 0.8 से ज़्यादा आएगी तो 0.8 ले लोगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन सर, कितने सब्जेक्ट का प्रैक्टिस करा देंगे एग्जाम तक? देखो भैया 4 सब्जेक्ट तो आपके चल ही रहे हैं, एफएम और हाईवे, सर्वे और सॉइल, और सोम के ऑलरेडी करवा दिए, 5 सब्जेक्ट तो ये हो गए। और कल से मॉर्निंग में मतलब 2-3 सब्जेक्ट की मैराथन क्लासेस चलेंगी आपकी, एनवायरनमेंट वो दूसरे चैनल पर होंगी, लिंक मैं ग्रुप में शेयर कर दूँगा। तो एनवायरनमेंट, हाइड्रोलॉजी, इरिगेशन, कल उसमें एनवायरनमेंट का होगा सुबह में, शायद 9 बजे से होगी वो क्लास। तो उसमें आप केवल क्वेश्चन प्रैक्टिस वाला पार्ट कर लीजिएगा, अगर आप थ्योरी वाला पार्ट ना भी करें तो, ठीक है, थ्योरी वाला पार्ट ना भी करें तो। चलिए अगला question, an ascending gradient of 1 in 100 meets are descending gradient of 1 in 50। तो ये कितना है 1 इन 100 और ये कितना है 1 in 50। The length of summit curve required to provide OSD, overturning लिख दिया, ओवरटेकिंग को, overtaking sight distance of 500 metre will be. जल्दी से सॉल्व करो, जल्दी से सॉल्व कीजिए। मैं सुबह लिंक शेयर कर दूँगा ग्रुप में, चिंता मत करो, ठीक है। आंसर भी आ गया। तो यहाँ पर भी आप क्या मान के चलेंगे, लेंथ को मान के चलेंगे मोर देन ओएसडी। तो फॉर्मूला क्या होता था, N S square upon 9.6। यहाँ पर एस क्या लेंगे, लेकिन ओएसडी लेंगे, ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस, ठीक है। और एन कितना हो जाएगा, one upon hundred minus one upon fifty, minus minus का वन अपॉन फिफ्टी। तो वन अपॉन हंड्रेड यानी कि क्या, zero point zero one minus one upon minus का वन अपॉन फिफ्टी यानी कि जीरो पॉइंट जीरो टू, तो कितना रहेगा जीरो पॉइंट जीरो थ्री। एन की value zero point zero three put कर दीजिएगा। मोहित सा <laughs> करने दो जिन्हें करना है, ठीक है। सारी वैल्यूज पुट कर दीजिएगा, ठीक है। तो लेंथ ऑफ कर्व आ गया 781, जो कि ओएसडी से ज़्यादा है, इसका मतलब ठीक है, इसका मतलब ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, If L is the length of a moving vehicle and R is the radius of curvature, the extra mechanical widening to be provided on horizontal curve for single lane. Only mechanical widening पूछी है। मैकल, मैकेनिकल वाइडनिंग कितनी हो जाएगी भैया? मैकेनिकल वाइडनिंग पूछनी है केवल, साइकोलॉजिकल नहीं है, तो L square upon two R. Next question, according to IRC the maximum super elevation in rolling terrain in plains, plain और रोलिंग के लिए मैक्सिमम कितना था? 7%, और हिल्ली के लिए कितना था? 10%। ठीक है। Next question, what is the minimum length of transition curve for a design speed of 80 kmph in a horizontal curve of two eight, two forty meter radius? ठीक है भैया, कर दीजिए फटाफट। अब देखो भाई, वैसे तो इसे आपने क्या करना पड़ता है, दो तरीके से करना पड़ता है। आप rate of centrifugal, rate of change of centrifugal acceleration के बेसिस पे भी करोगे और एम्पिरिकल फॉर्मूले से भी। बट एग्जाम में जनरली जो क्वेश्चन आता है तो वो आपको सीधे सीधे क्या करो, एम्पिरिकल फॉर्मूले से कर दो। 72 और 42 में फाइट हो रही है। <laughs> 72 और 42 क्या रखा जाएगा? तो टेरेन तो गिवन नहीं है, तो प्लेन टेरेन मान लो। तो प्लेन टेरेन के लिए कितना था? Two, two point seven V square upon R था। इसे निकालो जरा, कितना आएगा? तो 2.7 अस्सी गुणा अस्सी और बटे दो सौ चालीस, दो सौ चालीस, आठ नौ बहत्तर, सेवेंटी टू मीटर। ठीक है, और 72 मीटर एग्जैक्टली यहाँ पर दिया हुआ भी है, 72 मीटर। अब एक बात बताओ, फिर मैंने यहाँ पर देखना, आप इसको दूसरे तरीके से करोगे भी कि सी निकालोगे eighty upon seventy five plus B से, फिर एल निकालोगे V cube upon R C से। लेकिन एक बात बताओ, हमें वैसे भी जो वैल्यू ज़्यादा होती है वही तो देनी पड़ती है। तो जब ये value automatically maximum available value आ गई तो यही दोगे। अगर ये वाली वैल्यू उससे ज़्यादा आ भी गई तो ऑप्शन में नहीं है, और वैल्यू कम आएगी तो उसको कंसीडर नहीं करेंगे। यहाँ पर लॉजिक समझना कि यहाँ से क्यों नहीं निकालेंगे।
क्योंकि ये वैल्यू जब मैंने कैलकुलेट की ऑलरेडी मैक्सिमम वैल्यू आ गई और हम ज़्यादा वाली वैल्यू ही देते हैं। तो अगर आप दूसरे तरीके से सॉल्व करोगे भी और वो इससे ज़्यादा आती भी है तो ऑप्शन में नहीं है, और कम आएगी तो देनी नहीं है, समझ रहे हैं। इसलिए एग्जामिनर ने आपके साथ ये बहुत अच्छा किया है कि उसने ती-, बाकी तीनों ऑप्शन इससे छोटे रखे। अगर यहाँ पर एक ऑप्शन इससे बड़ा हो जाता तो फिर आपको क्या करना पड़ता, अगर एक ऑप्शन इससे ज़्यादा बड़ा दे रखा होता तो फिर आपको यहाँ से चेक करना पड़ता, फिर यहाँ से क्या करना पड़ता, चेक करना पड़ता, ठीक है, चेक करना पड़ता। तो इसने उसने आपका काम क्या कर दिया, आसान कर दिया। Next, minimum super elevation provided is, minimum super elevation कितना देते हैं, so not less than camber of the section, camber से कम नहीं देते हैं। Next question, a road is having a horizontal curve of 400 meter radius on which a super elevation of 0.07 is provided. The coefficient of lateral friction mobilized on the curve when the vehicle is 100. अरे यार, इसका मतलब फ्रिक्शन निकालना है, फ्रिक्शन निकालना है तो अगेन क्या करोगे, E plus F is equals to V square upon one twenty seven R. Friction की वैल्यू निकाल देना, वही आपका आंसर हो जाएगा। अब तो इतने क्वेश्चन कर लिए इसके, कर लोगे, ठीक है। तो वैल्यूज पुट करनी है, तो फ्रिक्शन की वैल्यू 0.13 आ गई, जो कि 0.15 से ज़्यादा नहीं है, इसका मतलब ठीक है, ठीक है। चलिए next question, the desirable length of overtaking taking zone as per IRC. अब देखो, अब यहाँ पर आंसर होगा वो वाला जो उस समय था ना, वो आंसर अब होगा आपका। डिजायरेबल कितना होता है, five times, five times the overtaking side, ये डिजायरेबल होता है। और मिनिमम कितना रखते हैं, 3 टाइम्स, मिनिमम कितना रखते हैं, 3 times. Next question, if an upgrade of 1.5% is followed by a downgrade of 0.5% and rate of change of grade is 0.2% per 20 meter chain, then the length of vertical curve is, then length of vertical curve is, ठीक है। तो कीजिए भैया इसको। तो एक अपग्रेड है आपके पास कितने का, 1.5% का, और एक डाउनग्रेड कितने का है, 0.5% का। तो टोटल स्लोप कितने का हो रहा है, 2% का। अब इसके बीच में आपने एक कर्व लगा दिया। अब कह रहा है एक 20 मीटर की चेन में, एक 20 मीटर की चेन में कितना ग्रेड चेंज हो रहा है, 0.2%। तो 0.2% में कितनी चेन लग रही है, एक। तो 2% के चेन के लिए, तो वन के, वन परसेंट के चेन, सॉरी, 0.2 के लिए एक चेन, तो 1 के लिए कितना, one upon zero point two, तो 2% के लिए कितना हो जाएगा, one upon zero point two into two बराबर 10 चेन। तो जब 10 चेन यहाँ से यहाँ तक 1 2 3 4 5 6 7 8, जब यहाँ तक 10 चेन पूरी हो जाएँगी तो आपका कंप्लीट ग्रेडियंट आ जाएगा। अब एक चेन की लेंथ कितनी है, 20 मीटर, 10 की कितनी हो जाएगी, 10 की कितनी हो जाएगी, मल्टीप्लाई कर दो, 200 हो जाएगा। एक तरीका ये है। दूसरा तरीका ये है कि एक चेन का मतलब 20 मीटर, तो 0.2% का चेंज कितने में आ रहा है, 20 मीटर में, तो 1 का चेंज कितने का आएगा, 20 अपॉन जीरो पॉइंट टू में, तो 2% का चेंज कितने में आएगा, 20 अपॉन जीरो पॉइंट टू गुणा 2, इससे भी आंसर आएगा 200। ऐसे कर लो, यूनिटरी मेथड, यूनिटरी मेथड जैसे आप करना चाहें वैसे कर सकते हैं, ठीक है भाई। तो इसी के साथ हाईवे के क्वेश्चन हो गए समाप्त। अब हम आते हैं सर्वे के क्वेश्चंस पर, ठीक है। अब आते हैं हम लोग सर्वे के क्वेश्चंस पर। चलिए, तो पहला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने सर्वे का, कीजिए फटाफट। Total change in gradient upon permissible rate of change, हाँ बिल्कुल ये भी कर सकते हो। ऑडियो बहुत कम है, क्या आवाज़ बाकी औरों को भी कम आ रही है? क्या आवाज़ कम आ रही है या ठीक है? माइक तो लगा हुआ है भाई, देखो मैं देखता हूँ आवाज़।
Total change in gradient upon permissible rate of change, हाँ बिल्कुल ये भी कर सकते हो।
आवाज़ तो ठीक है यार आसिफ जी, आवाज़ ठीक है, आप अपने एंड पर बढ़ाइए। क्या किसी और को भी आवाज़ कम आ रही है? आवाज़ तो ठीक है आसिफ, अपने एंड पर बढ़ाओ, कभी कम हो गई है, आवाज़ तो ठीक है। Now question, what will be the radius of curvature of bubble tube if the length of one division is 2 millimeters and the angular value of one division is 20 second, one, one division is 20 second.
ठीक है, ध्यान दीजिए, ये बबल ट्यूब है, ये इसका सेंटर है और यहाँ से यहाँ तक ये रेडियस है और इस पर ये डिविजन्स बने हुए हैं। तो ये जो एक डिवीजन होता है ये इस पर कुछ एंगल बनाता है अल्फा या कहिए फाई। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, चाप बराबर कोण गुणा त्रिज्या, तो आर इंटू फाई बराबर क्या हो जाता है डी। तो यहाँ से फाइव इज इक्वल्स टू होता है डी अपॉन आर। ये वैल्यू होती है रेडियन में, ये वैल्यू किसमें होती है, रेडियन में। ठीक है, अब रेडियन को जब हम लोग सेकंड में कन्वर्ट करते हैं तो सेम फॉर्मूला बन जाता है बीस बासठ पैंसठ डी अपॉन आर, और यहाँ पर अब ये जो एंगल होता है वो होता है सेकंड में। ठीक है भैया, सेकंड में। तो इसका मतलब ये हो जाएगा आपके पास कि आर बराबर हो जाएगा बीस बासठ पैंसठ गुणा डी की वैल्यू दो एम एम, दो एम एम। एक और फॉर्मूला होता है उससे भी कर सकते हैं अभी, ठीक है। तो फाइव डैश बराबर हो जाएगा ये इतना, तो ये आप यहाँ से लिख लेंगे आर बराबर हो जाएगा बीस बासठ पैंसठ गुणा two into ten is to power minus three और अपॉन फाइव की वैल्यू आप रख देंगे कितना, बीस सेकेंड है, बीस है ना, बीस। तो यहाँ पर पुट कर देंगे, यहाँ से रेडियस आ जाएगी, यहाँ से आपके पास क्या आ जाएगी, रेडियस आ जाएगी। ठीक है, ठीक है, यहाँ से आ जाएगी। अब याद रखिएगा एक फॉर्मूला, ये फॉर्मूला तो हमेशा लगेगा, ये फॉर्मूला आपका हमेशा लगेगा, लेकिन एक फॉर्मूला एक्सक्लूसिवली होता है जब डी की वैल्यू होती है दो एम एम। अगर डी की वैल्यू दो एम एम है तो आप ये फॉर्मूला भी लगा सकते हो कि phi is equals to four hundred twelve point five three upon R. तो यहाँ से आर सीधे सीधे आ जाएगा चार सौ बारह दशमलव पाँच तीन बटा दो, बटा दो, दो या बीस, बीस है ना, बटा बीस। ठीक है, तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो अगर मैं इसको चार सौ मान लूँ तो दो सौ, दो सौ कुछ बीस, बीस, ट्वेंटी समथिंग, ठीक है, लेकिन सॉल्व करना पड़ेगा, ये ट्वेंटी वन है वो ट्वेंटी पॉइंट सिक्स टू, तो आंसर क्या रहेगा ट्वेंटी पॉइंट सिक्स टू। ठीक है, याद रखिएगा ये वाला फॉर्मूला डायरेक्टली लगा सकते हैं, बट ये फॉर्मूला केवल और केवल तभी एप्लीकेबल होगा जब डिवीजन दो एम एम का होगा। जनरली डिवीजन दो एम एम का ही होता है, लेकिन अगर दो एम एम के अलावा कोई और डिवीजन है तो फिर आपको इस फॉर्मूले से करना पड़ेगा, इस फॉर्मूले से करना पड़ेगा। क्लियर हो गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
This sum of interior angles of a close traverse of n side, n sides, ठीक है। तो वैसे तो याद रखना चाहिए, वैसे तो याद रखना चाहिए, लेकिन अगर भूल जाओ तो क्या कर सकते हैं आप, क्या कर सकते हैं, सिंपल ट्राइंगल ले लो, चाहे एक रेक्टेंगल ले लो। तो इसमें एन की वैल्यू 3 या 4 पुट करके देख लो। पहले फॉर्मूले में एन की वैल्यू 3 रखो, तीन दूनी छह में से 4 गया, दो गुणा नब्बे एक सौ अस्सी। 4 रखकर देखो, चार दूनी आठ, आठ में से 4 गया चार, चार गुणा नौ तीन सौ साठ, ठीक है। तो ए वाला जो फॉर्मूला है वही वैलिड रहेगा, ठीक है, बाकी नहीं आएँगे। तो इंटीरियर एंगल का समेशन जो होता है वो याद रखना two N minus four ninety होता है, और एक्सटीरियर का summation two N plus four ninety होता है। आज कुछ ज़्यादा न्यूमेरिकल हो गए क्या, न्यूमेरिकल की तो दिक्कत करेंगे आपको। चलिए अगला सवाल, बिना कैलकुलेटर न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए। The latitude of a line is, what is latitude? तो ध्यान दीजिएगा, ये नॉर्थ साउथ, ये ईस्ट वेस्ट। अगर यहाँ पर ये कोई लाइन है तो देखिए बियरिंग हम लोग यहाँ से लेते हैं, this theta, ये लाइन थीटा ये, ठीक है, और इस लाइन की जो लेंथ है वो मान लीजिए एल है, लाइन की लेंथ एल है, तो इसका प्रोजेक्शन नॉर्थ साउथ मेरिडियन पर जो होता है वो लैटिट्यूड होता है, ठीक है। तो ये जो, ये जो डिस्टेंस होती है ये होती है लैटिट्यूड एल। तो अगर लाइन की लेंथ आपके पास एल है, ठीक है, तो लैटिट्यूड is equals to होता है आपके पास एल और बराबर होता है एल कॉस थीटा, ठीक है, इधर से। और इधर वाला ये जो प्रोजेक्शन होता है इसको बोलते हैं डिपार्चर, डिपार्चर डी बराबर होता है एल साइन थीटा। तो एक्चुअल में ये आपका, एक्चुअल में ये आपका एक्स, जो एक्स वाई कोऑर्डिनेट थे वही सिस्टम है। तो डिपार्चर जो है वो वाई एक्सिस से डिस्टेंस बताता है, यानी कि एक्स कोऑर्डिनेट का काम करता है, और लैटिट्यूड जो है वो वाई कोऑर्डिनेट का काम करता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास L sine theta comma L cos theta, बस ध्यान रखना है कि यहाँ वहाँ थीटा हम लोग एक्स एक्सिस से लेते थे, यहाँ पर थीटा हम लोग वाई एक्सिस यानी कि नॉर्थ साउथ से लेते हैं, because theta यहाँ पर क्या शो करता है, बियरिंग शो करता है, बियरिंग शो करता है। यार ये ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन ना, ये सब इंजीनियरिंग ड्राइंग में हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है, इंजीनियरिंग ड्राइंग में पढ़ते हैं। ऑर्थोग्राफिक कई तरह के प्रोजेक्शन होते हैं, अब इस समय तो मुझे भी ध्यान नहीं, हालाँकि ईडी मैंने पढ़ाया था, जब इंजीनियरिंग ड्राइंग पढ़ाया था तो सब आता था, ये ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन क्या होता है, और कई तरह के प्रोजेक्शन थे, ठीक है। कभी ईडी वीडी पढ़ाएँगे तो बता देंगे। फिलहाल इसका आंसर क्या रहेगा, the projection of the line on the north south meridian, ठीक है, ये हो जाएगा। Next question, hypsometry is a method of, उस सेंस में यार ऑर्थोग्राफिक का मतलब हो सकता है, ऑर्थो का मतलब होता है परपेंडिकुलर, दो परपेंडिकुलर म्यूचुअली परपेंडिकुलर लाइंस हैं, उस रेफरेंस में हो सकता है। साउथ, नॉर्थ साउथ और ईस्ट वेस्ट, तो ये दोनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर हो गए, इसलिए ये हो सकता है ऑर्थोग्राफिक अगर वहाँ पर है तो। Now hypsometry is a method of, तो it is determining elevation based on the boiling point of liquid. जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं बॉइलिंग पॉइंट कम होता जाता है, तो बॉइलिंग पॉइंट में जो कमी हो रही है उसके हिसाब से हम लोग क्या करते हैं, हाइट का आइडिया लगा लेते हैं, ठीक है। Next question, the staff readings taken at station A, B, C and D are 0.535, 1.105, 2.155, 1.785। The station B is, station B. तो आपको मालूम है जब रीडिंग बढ़ती है तो लेवल गिरता है, जब रीडिंग बढ़ती है तो लेवल गिरता है, लेवल डाउन होता है, यानी कि ए जो होगा वो बी से ऊपर होगा और बी जो होगा वो सी से ऊपर होगा और डी जो होगा वो बी और बी और सी, ठीक है। तो देखो ए से बी पर गए, रीडिंग बढ़ गई, लेवल, लेवल गिर गया। बी से सी पर गए तो फॉल हो गया, लेकिन सी से डी पर गए तो राइज कर गया, ठीक है। तो बी क्या करेगा, Above C and D, ठीक है, तो बी जो है वो सी और डी दोनों से ऊपर है। आंसर क्या हो जाएगा? बी। आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, दोनों से ऊपर है, ठीक है। बाकी इस वाले डायग्राम से और क्लियर हो जाएगा। देखो ये ए पॉइंट है तो यहाँ पर रीडिंग इतनी है, ये बी पॉइंट है यहाँ पर रीडिंग इतनी है, ये सी पॉइंट है यहाँ पर रीडिंग इतनी है, ये डी पॉइंट है यहाँ पर रीडिंग इतनी है। तो यहाँ पर दिख रहा है बी जो है वो आपका सी और डी से ऊपर है और ए के नीचे है। Next question, refraction error is one five five of curvature error, one by three of curvature error, one by seven of curvature error, one by four. तो आपको क्या मालूम है जो कर्वेचर एरर होता था वो होता था माइनस का half D square upon R negative, और रिफ्रैक्शन करेक्शन पॉजिटिव होता था और ये होता था one by seven times C C, यानी कि one by seven times D square by two R, ठीक है, two R. Next question, the combined correction for a distance of 3 kilometre is approximately. तो देखिए भैया सी सी बराबर होता था हमारे पास माइनस का zero point zero seven eight five D square, यही होता था। यहाँ पर डी होता था किलोमीटर में। जो रिफ्रैक्शन करेक्शन होता था वो होता था इसका वन बाई सेवन, इसको सात से डिवाइड करेंगे तो zero point zero one one two D square. अगर इन दोनों को हम लोग ऐड कर दें तो कंबाइंड करेक्शन जो हो जाएगा वो हो जाएगा क्या, zero point zero six seven three, ये हो जाएगा D square, combined correction but negative sign, negative sign. तो हमसे क्या पूछा है, कंबाइंड करेक्शन, तो देखा माइनस का zero point zero six seven three और डी कितना है थ्री, तो किलोमीटर में रखना है उसका, इसका नाइन हो जाएगा, नाइन से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, you will get the answer, ठीक है। ये अराउंड आएगा आपके पास zero point six metre. Correction metre में होता है और डिस्टेंस आपकी किलोमीटर में होती है, किलोमीटर में होती है। Next question, a lighthouse is visible just above the horizon at a certain station at the sea level. The distance between the station and the lighthouse is 50 kilometer. The height of the lighthouse is. तो यही अगर अर्थ है आपकी, ठीक है, ये होराइजन है और यहाँ पर एक लाइट हाउस बना हुआ है इस तरह से, जिसकी हाइट अगर एच है और यहाँ से ये डिस्टेंस क्या होती है डी। तो अगर ये जस्ट विजिबल होता है, अगर ये जस्ट विजिबल होता है तो अभी हमने जो कंबाइंड करेक्शन पढ़ा यानी कि जीरो पॉइंट जीरो सिक्स कितना था, zero point zero six seven three बताया था, Zero point zero six seven three, तो zero point zero six seven three D square बराबर एच रख देते हैं, ठीक है, एच रख देते हैं, यहाँ से एच की वैल्यू आ जाएगी। तो zero point zero six seven three और डी कितना दिया हुआ है इनके बीच में, 50 किलोमीटर, डी को किलोमीटर में रखना होता है तो 50 गुना 50, सॉल्व कर लीजिएगा, सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। इसी में एक दूसरा रिलेशन ये भी होता है, यहीं पर अगर डी निकालना चाहेंगे तो डी हो जाएगा three point eight five five under root H. D क्या हो जाता है, three point eight five five under root H हो जाता है, ठीक है, यहाँ से भी आप कर सकते हो। तो कितना आ रहा है आंसर, 168 आ रहा है, क्लोज वैल्यूज है, एग्जैक्ट कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, 168। तो यहाँ पर इन्होंने देखो इस वाले फॉर्मूले से किया है, बट इस वाले से करोगे तो कैलकुलेशन बढ़ जाएगी, उससे करना डायरेक्टली कंबाइंड करेक्शन वाले से, इससे करोगे तो थोड़ा सा कैलकुलेशन जल्दी हो जाएगी। Next question, backsight reading taken on a point with RL of 100 meter is 1.15 meter and foresight reading is taken with top of a tunnel with inverted reading of 1.5 meter, RL of tunnel. तो यहाँ पर ये कोई आरएल है, कितना दे रखा है ये आरएल आपका, 100 मीटर। तो यहाँ की जो रीडिंग है वो कितनी आपके पास, 1.5 मीटर। फिर कहता है यहाँ पर कोई टनल है और टनल पर हमने क्या किया, इन्वर्टेड स्टाफ लगाया, तो ये बैक साइड हो गई और ये क्या हो गई, फोर साइड। इसकी रीडिंग भी बोल रहा है 1.5 मीटर है। तो यहाँ का टनल का आरएल पूछा है, तो 100 प्लस डेढ़ और प्लस डेढ़, ठीक है, तो डायरेक्ट कितना हो जाएगा, 103 मीटर। और रट्टा मार लो, कभी भी इस तरीके का टनल स्लैब उसका कुछ भी पूछे तो RL plus back sight plus fore sight सबको ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो ये आरएल ऑफ बेंचमार्क और ये हो जाएगा RL of final RL, चाहे वो आपका स्लैब हो, टनल हो, कुछ भी हो, ठीक है, सबको ऐड, सबका योगफल कर देंगे, ठीक है। तो 103 metre. Next question, a sailor standing on the deck of a ship just sees the light beam from a lighthouse on the shore. If the height of the sailor's eye and of the light beam at the lighthouse above the sea level are 9 meter and 25 meter respectively, what is the distance between the sailor and the lighthouse?
शशांक पटेल, अच्छा शशांक आप क्या एमआईटी से पढ़े हुए हो क्या भाई? आप एमआईटी से पढ़े हुए हैं क्या? थोड़ा सा यही फ़र्क होता है, सर पढ़ाते हैं बीटेक के हिसाब से, सेमेस्टर एग्जाम के हिसाब से, हम पढ़ा रहे हैं कंपटीशन के हिसाब से, है ना। ठीक है, तो क्या करेंगे यहाँ पर, ये क्या बन गया? <laughs> अच्छा कर्व नहीं आया। तो इस केस में क्या बोला था आपको कि यहाँ पर हम लोग अभी यहाँ पर देख पहले सवाल कर लेते हैं, उसके बाद में बात करेंगे ना इस पर। तो मान लेंगे यहाँ पर एक लाइट हाउस है और यहाँ पर सी पर कोई पर्सन है जिसका ये आई लेवल दिया हुआ है, तो इधर की डिस्टेंस डी वन हो जाएगी और इधर की डिस्टेंस डी टू हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर क्या था, डी वन बराबर था आपके पास three point eight five under root H one, D two हो जाएगा three point eight five under root H two. तो दोनों के बीच की डिस्टेंस रहेगी three point eight five bracket के अंदर, ये कल थ्योरी में भी पढ़ाया था आपको सारा, three point eight five under root H one और plus under root H two. और ये इतने बढ़िया हैं भाई साहब, जिन्होंने भी पेपर बनाया है, क्वेश्चन बनाया है, कि आपको इतनी अच्छी वैल्यू दी है nine metre and three metre, nine metre and three metre. तो nine metre and three metre से, nine metre and three metre से अंडर रूट लेना आसान हो जाएगा। तो नाइन का थ्री हो जाएगा और ट्वेंटी फाइव का फाइव हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। ठीक है, तो पाँच और तीन आठ, आठ से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो आठ चौक बत्तीस, बत्तीस, बत्तीस से स्लाइटली थोड़ा सा कम आएगा, लेकिन नहीं, एग्जैक्ट करना पड़ेगा कैलकुलेशन, एग्जैक्ट कैलकुलेशन कीजिएगा। ठीक है, अब सवाल यहाँ पर एक ये आता है कि चलो सवाल तो हो गया, ये क्वेश्चन तो हो गया हमारा, लेकिन हम ये कैसे डिसाइड करेंगे कि ये दोनों यहाँ इस होराइजन के इधर ही होंगे, कि ये यहाँ पर होगा और ये यहाँ पर होगा, ऐसा ही क्यों, ऐसा ही क्यों? दोनों एक साइड में भी तो हो सकते हैं। हाँ, थर्टी पॉइंट एट फोर आ रहा है ना, थर्टी पॉइंट एट फोर ही आएगा answer, thirty point eight four, but thirty point eight four तो ऑप्शन में ही नहीं है। Thirty point eight four is not in the option. फिर क्या करोगे, फिर क्या करें? तो अप्रोक्सीमेटली थर्टी वन होगा, तो थर्टी वन जो कम वाली होगा आंसर इसको ही लेंगे, फिर बी ले लो।
ठीक है, इसको बी कर लो, 31.1 कर दो, ठीक है। ये अब मेरा सवाल ये था कि ये दोनों जो हैं ये हम अपोजिट साइड में ही क्यों एज्यूम कर रहे हैं, ये सेम साइड में क्यों नहीं हो सकते? कि मान लो हमने यहाँ पर ये बोल दिया तो इसका आई लेवल कुछ यहाँ पर होगा, तो यहाँ से ये हाइट हमने बोल दी, और यहाँ पर ये कोई लाइट हाउस था, तो अभी भी जस्ट एक दूसरे को विजिबल होंगे, है ना। तो इनके बीच की डिस्टेंस अब कैसे फाइंड आउट की जाए? तो ऐसे केस में एक तो ये हो सकता है कि इस लेवल लाइन को, इससे प्रॉब्लम ही सॉल्व नहीं हो पाएगी। क्या प्रॉब्लम ही सॉल्व नहीं हो पाएगी? ठीक है, तो जब भी क्वेश्चन आता है, जब भी क्वेश्चन आता है इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, यही, यही वाले केस से क्वेश्चन आता है, ठीक है, कि दोनों का अपोजिट साइड में मानकर डी वन और डी टू जो है वो हम लोग इस तरह से निकाल लेते हैं, ठीक है। चलो next question, when you have to come across a water body while performing leveling operation then the best method is। हाँ यही करना पड़ेगा शशांक अब। <laughs> ठीक है भाई, जल्दी बताइए। तो जब इस तरह का होता है तो क्या करते हैं, रेसिप्रोकल लेवलिंग करते हैं, रेसिप्रोकल लेवलिंग, ताकि क्या हो जाए, रिफ्रैक्शन, कर्वेचर और कोलिमेशन एरर को दूर किया जा सके। Next question, A lighthouse is visible above the horizon at a certain station at the sea level. If the distance between the station and the lighthouse is 40 kilometer, then the height of light station. अब सीधे फिर वही तरीके से हो जाएगा, zero point zero six, zero point zero six seven three D square बराबर एच कर दीजिएगा, तो यहाँ से एच डायरेक्टली आ जाएगा। सेम फॉर्मूले पर हमने क्वेश्चन कर रखा है, इसलिए आप कर लीजिएगा इसको, ठीक है। Next question, reciprocal levelling eliminate the effect of error due to atmospheric correction, सही बात है। कर्वेचर सही बात है। स्टाफ रीडिंग गलत बात है। कोलिमेशन सही बात है। तो आंसर 1 2 एंड 4, 1 2 का 4, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। अगला question, the back sight of A is 1.535 metre and foresight B is 1.835 metre, the difference in level, difference in level, हाँ collimation if same instrument is used, बिल्कुल सही बात है। And refraction if two different at instrument are use at the same time, है ना, ठीक है। शशांक ने कल की थ्योरी इसका मतलब बहुत अच्छे से पढ़ी है, very good. The back sight of A is 1.535 metre and foresight B is 1.835 metre. तो भैया जो लेवल का डिफरेंस होता है वो दोनों रीडिंग का क्या होता है, डिफरेंस होता है। तो इन दोनों का डिफरेंस ले लो, इन दोनों का क्या कर लो आप, डिफरेंस ले लो, है ना। तो 1.835 माइनस 1.535, आंसर इज ए, ठीक है, 0.3। Next question, in levelling the error due to refraction is, अच्छा नहीं सर कल सो गए थे, पहले का याद है, अच्छा। <laughs> गुगली हो गया बेटा, गुगली बेटा। करेक्शन पॉजिटिव होता है, जो करेक्शन होता है वो पॉजिटिव होता है, तो एरर क्या होगी, एरर निगेटिव होगी, एरर will be negative, रिफ्रैक्शन की वजह से करेक्शन पॉजिटिव होता है, तो एरर क्या होगी? निगेटिव। आपसे एरर पूछी है, आपसे एरर पूछी है, समझ गए? और कितनी बार बताऊंगा, अगर लग रहा है कि आंसर ए है तो बेटा रीचेक, अगर आंसर ऑप्शन नंबर ए तुम्हें लग रहा है तो रीचेक, समझ गए? और ये तुम्हारी कहानी नहीं है, किताब की भी कहानी है, इसने भी गलत कर रखा है, <laughs> इसने भी गलत कर रखा है, ठीक है, इसने भी ये लगा रखा है, ठीक है, रिफ्रैक्शन की वजह से पूछा है। तो जब कभी भी ऑप्शन ए लगे तो दोबारा चेक कर लो, वो जानबूझ के ए उसने पॉजिटिव रखा है कि फटाफट लगा और आगे बढ़ा। <laughs> चलो, सावधानी हटी दुर्घटना घटी। चलो बेटा, एक एक क्वेश्चन का ये महत्व होता है। अगर सोचो ऐसे ही हर सेशन से अगर एक क्वेश्चन का भी आपको फायदा हो, हर सेशन से अगर एक क्वेश्चन का भी फायदा हो, एक क्वेश्चन भी सही हो जाए, एक क्वेश्चन भी निगेटिव होने से बच जाए, तो सेशन कामयाब है। सोचो ऐसे अगर आपने टोटल कुल मिलाकर 100 सेशन कर रखे हो तो 100 क्वेश्चन पक्के। The first observation taken on a turning point is, turning point, तो टर्निंग पॉइंट क्या होता है? जहां पर इंस्ट्रूमेंट को हटाया जाता है, ठीक है। तो जैसे यहां पर क्या था आपका, ये स्टाफ रखा हुआ था, यहां पर ये इंस्ट्रूमेंट है, फिर हमने यहां पर क्या किया, अब इस स्टाफ को उठा के यहां रखा, तो अब इसको भी उठा के क्या रखोगे, यहां रखोगे। तो जो पहली रीडिंग लेते हैं टर्निंग पॉइंट पर, वो क्या होती है, बैक साइड रीडिंग होती है, बैक साइड, ठीक है। और इससे अगली रीडिंग जो होती है वो फोर साइट होती है। Next question, the expression for sensitivity of the bubble tube alpha can be taken as where n number of divisions S net staff reading. पहले सवाल ही पढ़ लो, बाद में ऑप्शन दिखा देंगे। The expression for sensitivity of the bubble tube alpha can be taken as where n number of division S net staff reading, D distance, R radius of curvature, L length of one division. अब संभल जाना, यहां पर भी गड़बड़ कर देगा, सब उल्टा पुल्टा कर दिया है, सब उल्टा पुल्टा कर दिया है। जो डिवीजन होता था उसको लेंथ बना दिया है और जो लेंथ होता था उसको डिवीजन बना दिया है। तो इसमें गलती हो सकती है अगर आप डायरेक्ट रटा हुआ फॉर्मूला यूज करोगे। अगर रटा हुआ फॉर्मूला यूज करोगे तो गलती हो जाएगी, ठीक है, गलती हो जाएगी। तो ध्यान दीजिए इसको क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा इसको कैसे करेंगे।
तो एक्चुअल में होता ये था कि ये आपकी बबल ट्यूब होती थी, ये आपकी क्या होती थी, बबल ट्यूब, और ये सेंटर लाइन है, यहाँ से हमने टेंजेंट ड्रॉ की और यहाँ पर एक ही स्टाफ रखा होता था। तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस को हम लोग एल लेते थे, बट यहाँ पर ये डिस्टेंस इसने डी दे रखी है, ये डिस्टेंस कितनी दे रखी है, डी दे रखी है, ठीक है। और ये सेंटर हो गया, ये आर है रेडियस। अब क्या किया कि यहाँ पर जो बबल था वो बबल यहाँ से रोटेट होके यहाँ पहुंच गया, और ऐसा करने में ये एन डिवीजन चला। तो पहले एक डिवीजन को डी का मानते थे, बस ने बोला एक डिवीजन एल का है, तो यहाँ पर ये जो लेंथ हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, एन एल हो जाएगी, and this angle is alpha, this angle is alpha. और ऐसा करने में यहाँ से जो टेंजेंट जाती है अब वो इसे यहाँ कहीं कट करेगी, तो ये जो रीडिंग होती है ये आपके पास स्टाफ रीडिंग होती है एस। अब हम लोग क्या करते थे, सर्किल की प्रॉपर्टी से, सर्किल की प्रॉपर्टी से आर इंटू अल्फा बराबर होता था एन एल, इसका मतलब अल्फा बराबर हो जाएगा N L upon R, this is equation number one. और यहाँ से अगर देखिए ये एंगल अल्फा होता था तो ये वाला एंगल भी अल्फा ही होगा, तो वहां से टेन अल्फा बराबर होता था अल्फा बराबर परपेंडिकुलर अपॉन बेस, यानी कि S upon D, this is equation number two, this is equation number two. अब क्या करें, अल्फा की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है ना।
ऑप्शन देखिए भैया, अब यार हमें अल्फा निकालना है। अल्फा बराबर S upon N D, alpha बराबर D upon N S, alpha is equals to N L D upon R radian, alpha is equals to S upon N R into L upon D. खा नहीं रहा हूँ यार, खा नहीं रहा हूँ, डीजे की आवाज़ आ रही है, कांवड़ आ गई, कांवड़ वगैरह ले आते ना इस समय, वो है शायद। ठीक है, ठीक है, वेट करो यार, यहाँ पे कुछ गड़बड़ लग रहा है मामला। ओके ठीक है, एक्चुअल में क्या करना है आपने, यहाँ पर इसको अल्फा मत लो, इसको फाई लिखो, इसको फाई लिखो। एक सेकेंड, हेलो, एक्चुअल में ध्यान दीजिए होता क्या है, सेंसिटिविटी की डेफिनेशन ये है कि एंगल पर डिवीजन होता है। ठीक है, गड़बड़ ये है कि हम क्या कर रहे हैं, इन दोनों से एक एक्सप्रेशन फाइंड आउट करते, इन दोनों से क्या करते, एक्सप्रेशन फाइंड आउट करते हम लोग। ठीक है, बट यहां पर दोनों को एलिमिनेट करेंगे तो एन एल आर और एस और डी में रिलेशन आता, बट हमसे अल्फा ही पूछ रहा है। तो ध्यान रखिए एक्चुअल में जो सेंसिटिविटी होती है, जो सेंसिटिविटी होती है वो क्या होती है, पर डिवीजन एंगल, पर डिवीजन। तो यहां पर ध्यान दीजिएगा कि ये जो एस अपॉन डी वाला ये जो रिलेशन है alpha is equals to S upon D, ये अब यहां पर फाई रखो, यहां पर क्या रखो, फाई रखो, दिस इज फाई, फाई। ठीक है, तो ये जो फाई एंगल बना है वो एन डिवीजन ने बनाया है। हाँ, तो फाई जो है वो एन डिवीजन ने बनाया है, तो अल्फा जो होगा वो होगा फाई अपॉन एन। ठीक है, तो ये हो जाएगा एल अपॉन आर और यही बराबर हो जाएगा S upon N D, S upon N D. अब हमें ऑप्शन पहचानना पड़ेगा, तो पहला ऑप्शन है आपके पास अल्फा बराबर S upon N D, but वो होता था रेडियन में, रेडियन को जब इस नंबर से मल्टीप्लाई करूंगा तो वो सेकंड में कन्वर्ट हो जाएगा, वो किस में हो जाएगा, सेकंड में कन्वर्ट हो जाएगा, इसलिए इसका आंसर जो है वो ए है। इसका आंसर क्या है, ए है। ठीक है, तो ये हो जाएगा एस अपॉन एन डी गुणा बीस बासठ पैंसठ या एल अपॉन आर गुणा बीस बासठ पैंसठ। ठीक है भाई, ये हो जाएगा।
ये हो जाएगा। क्लियर हो गया? तो sensitivity is angle subtended by one division, angle subtended by one division, और फाई क्या हो जाएगा, एन डिवीजन वाला एंगल हो जाएगा। तो यहां पर ये था, क्लियर। और इसी के साथ शिवम श्रीवास्तव अपने फॉर्म में आते हुए <laughs> चलिए ठीक है, तो डेरिवेशन आपको समझ में आ गया होगा। Next question, in levelling the corrections for combined curvature and refraction. Combined correction कितना था, इस पर तो इतने सवाल करवा दिए, माइनस का 0.0673 डी स्क्वायर, माइनस छोड़ दो तो ये आ गया मैग्नीट्यूड। अगला, levelling deals with the measurement incline plane, both horizontal vertical horizontal. Answer क्या, वर्टिकल प्लेन। थोड़ा जल्दी जल्दी करते हैं, है ना। What are change points? Change points in levelling are, change point क्या होते हैं? The instrument station that are changed from one position to another. The staff station that are changed from one point to obtain reduced level of the points. The staff stations of known elevation. The staff station where backsight and foresight reading are taken. बताइए भैया क्या होगा? The instrument station that are changed from one position to another. इसका आंसर बताओ यार क्या होना चाहिए। ठीक है, तो ए और डी में कंफ्यूजन होगा, बट आंसर क्या होगा, डी होगा। The staff stations where back sight and foresight readings are taken. ठीक है, वही आपका क्या होगा, चेंज पॉइंट होगा, क्योंकि आपको बताया था स्टेशन बेसिकली क्या होता है लेवलिंग में, जहां पर स्टाफ रखा होता है, ना कि आपका इंस्ट्रूमेंट रखा होता है। ठीक है, तो जैसे आपके पास ये बेंचमार्क था, यहां पर आपके पास ये इंस्ट्रूमेंट था। अब देखो इसको उठा के जब हम लोग यहां रखेंगे तो उठाना तो आपको इंस्ट्रूमेंट को भी पड़ेगा, लेकिन इंस्ट्रूमेंट को उठाने से पहले आप यहां पर क्या ले लोगे, फोरसाइट। और फिर अब इसको उठाकर क्या करेंगे, यहां से ले आकर यहां रखेंगे। अब यहां पर रीडिंग क्या लेंगे, बैक साइट। तो this point is change point.
गुड इवनिंग बालक। बेटा देखो सेम टाइम पर, सेम टाइम पर हमने क्या किया था, ये यहाँ नहीं था स्टाफ, स्टाफ यहाँ था, ठीक है, स्टाफ यहाँ था और इंस्ट्रूमेंट यहाँ था। हालांकि मैं इसको कंफर्म करूंगा, अभी इसमें है कंफ्यूजन, इसमें कंफ्यूजन है अभी। तो अभी हमने क्या किया, इसको चेंज करके हम लोग यहाँ ले गए, यहाँ ले गए, ठीक है। अब हमने पहले इसकी क्या की, फोर साइड रीडिंग ली और फिर अब इसको भी किया, तो दोनों एक साथ शिफ्ट होते हैं, इंस्ट्रूमेंट भी और स्टाफ भी, दोनों होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कर रहे हैं, अब इस पॉइंट के बाद में आपने इंस्ट्रूमेंट की पोजीशन क्या कर दी, चेंज कर दी, इंस्ट्रूमेंट की पोजीशन क्या कर दी, चेंज कर दी। तो यहाँ पर बेसिकली याद रखिएगा, जब हम मेंशन करते हैं, यानी कि जब हम लोग स्टेशन लिखते हैं, कल मैंने आपको टेबल बनाकर दिखाई थी, तो उसमें याद रखिएगा हम केवल कौन से पॉइंट को मेंशन करते हैं, उन पॉइंट को मेंशन किया जाता है जहां पर स्टाफ रखा होता है, उन पॉइंट्स को मेंशन नहीं करते हैं जहां पर आपका इंस्ट्रूमेंट लगा हो, रखा होता है, ठीक है। याद रखिएगा, आप जब टेबल बनाओगे, एक बात बताओ, जब आप टेबल बनाओगे, ठीक है, तो यहां पर आप लिखते हो स्टेशन, तो कौन सा पॉइंट बताते हो, A B C D E. तो यहां पर आप वही पॉइंट तो बताते हो जहां पर स्टाफ रखा होता है, या वो पॉइंट बताते हो जहां पर आपका इंस्ट्रूमेंट रखा होता है। आप वही पॉइंट बताते हैं जहां पर स्टाफ रखा होता है। तो मान लीजिए ए की रीडिंग आपको मालूम है, यहां पर आपने इसकी रीडिंग ली बैक साइड, फिर बी की रीडिंग जो ली थी वो मान लीजिए इंटरमीडिएट साइड थी, फिर सी की जो रीडिंग थी वो मान लीजिए फोर साइड थी, फिर सी पॉइंट पर आपने फोर साइड रीडिंग भी ली और सी पॉइंट पर फिर आपने बैक साइड रीडिंग भी ली। तो सी पॉइंट की फोर साइड और बैक साइड दोनों रीडिंग ली गई हैं, इसका मतलब इस सी पॉइंट को हम लोग क्या बोलेंगे, चेंज पॉइंट बोलेंगे, क्योंकि हम मेंशन ही कौन से पॉइंट करते हैं जहां पर स्टाफ रखा होता है, जहां पर लेवल रखा होता है उसे तो हम मेंशन ही नहीं करते, इसलिए इसका आंसर क्या होगा, डी होगा। हालांकि किताब में इसका आंसर ए है, हालांकि बुक में इसका आंसर ए दिया हुआ है, बट ए मेरे अकॉर्डिंग गलत, गलत है, ठीक है। बाकी इसको चेक कर लेंगे एक बार, ठीक है। लॉजिक समझ गए ना, क्योंकि हम जो पॉइंट्स मेंशन करते हैं तो हम वही पॉइंट मेंशन करते हैं जहां पर स्टाफ रखा होता है, ना कि वो पॉइंट मेंशन करते हैं जहां पर लेवल रखा होता है। तो ए बी सी डी जो पॉइंट मेंशन करोगे they all point, all are the locations of staff, ठीक है। इसलिए स्टाफ वाले को हम लोग क्या बोलेंगे, चेंज पॉइंट। हाँ, turning and change point both are same.
तो the station at which back sight and foresight both are taken simultaneously, ठीक है। In fact in levelling a point at which two readings are taken on the staff, one before, before the before moving the instrument to new position and one after setting the instrument at. मतलब डेफिनेशन तो सही दे रहा है बट यहाँ पर ये आंसर गलत दे रहा है, है ना। तो एक्सप्लेनेशन सही है बट आंसर गलत है। बाकी प्रेमचंद शर्मा जी ने बिल्कुल डेफिनेशन लिखी है, the station at which back sight and foresight both are taken simultaneously are called change point. और स्टेशन मतलब क्या, जहाँ पर स्टाफ रखा जाता है, ठीक है, जहाँ पर स्टाफ। चलो आज के लिए छुट्टी, कल करते हैं बाकी क्वेश्चंस। अभी तो बहुत क्वेश्चन हो भी नहीं पाएँगे, अभी फिर अगली क्लास के लिए भी तैयार होना है, ठीक है। चलो भाई नेक्स्ट क्लास आज थोड़ी सी डिले हो सकती है आपकी पेड बैच वालों, ठीक है, टाइम बता दूँगा। सर पहले क्वेश्चन में हमने टर्निंग पॉइंट पर फर्स्ट, यहाँ तो टर्निंग पॉइंट पर जो फर्स्ट रीडिंग होती है वो बैक साइड ही तो होती है। चलिए हाँ, गुड नाइट एवरीवन, कल मिलते हैं, ठीक है।